आज ही doubtnet app download करें doubtnet पर होगा अब आपके सभी maths, chemistry, physics और biology doubts का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत video solution पाओ download now इस question में हमें दिया गया है Converging lens is used to form an image on a screen when the upper half of the lens is covered by an opaque screen तो क्या होगा? पहली बात दिया गया है कि Converging lens को हम use कर रहे है इसकी एक्सिस हो गई, इसकी principle एक्सिस हो गई, अब बोला गया है कि इससे screen बढ़ा, इससे screen पे हमें कोई image चाहिए, let's say अपनी screen हो गई अब यहाँ से जो raise आएंगी ठीक है, let's say यहाँ से raise आएंगी वो इस तरह से जाएंगी इस तरह से यहाँ पे screen पे क्या बनाएंगी इस तरह से जाएंगी और screen पे image बना देंगी ठीक है, कुछ raise ऐसी आएंगी जो यहाँ से आएंगी इस तरह से और इस तरह जाएंगी ठीक है, और कुछ raise सीधी इस तरह निकलेंगी तो यहां पर image बन जाएगी तो अलग-अलग type की images अमें screen पर चाहिए अब बोला गया है कि upper half को अगर मैं cover कर दूँ तो क्या होगा complete image will be formed यह बात तो सही है क्योंकि नीचे वाले जो पार्ट है वहां से तो race जा पाएंगी और रे को जाने के लिए कोई बहुत बड़ी जगा थोड़ी चाहिए वह तो सीधी ऐसे आएगी और निकल जाएगी ऐसे एसे आएगी और ऐसे निकल जाएगी बस दो दो रेज पास होने के लिए जगा चाहिए दो रेज जहां मिल जाएगी माँ ऑब्जेक्ट की इमेज बन जाएगी तो complete इमेज तो फॉर्म होगी और intensity of the image will decrease यह बात भी बिल्कुल सही intensity क्यों कम हो जाएगी क्योंकि अपन ने क्या कर दिया है इस उपर वाले इसका मतलब इससे इमेज बनेगी ठीक है वो कम intense होगी क्योंकि पहले देखो क्या होता बहुत सारी रेज आती ठीक है यह अगर मेरा तो यहां तक ही रे आप आएंगी तो इसकी वज़े से intensity जो बनेगी मेज की वो decrease हो जाएगी so B and D are correct options Classics to 12 से लेके NEET IIT जेही means और advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स कभर हो सा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप या WhatsApp कीजे अपने doubt आट 400 400 पर